हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी अपने घरों पर एकदम स्वस्थ हैं, मस्त हैं और बढ़िया से अपने एग्जाम की प्रिपरेशन को लेकर के सीरियसली पढ़ाई कर रहे हैं। अब आप में से कई बच्चे ऐसे होते हैं जो हमसे अक्सर ये पूछा करते हैं कि सर क्या अगर हम केवल दो सब्जेक्ट कर लें तो क्या हमारा नीट क्रैक हो जाएगा, या हम अगर इन चैप्टर्स को छोड़ दें, सर मैंने केवल ट्वेल्थ ट्वेल्थ का पढ़ा है, अगर हम इलेवेंथ वाला पार्ट छोड़ दें तो क्या हमारा नीट में तब भी सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि सर मैं उतना पढ़ नहीं पाया हूँ या फिर मेरे को उतना समझ में नहीं आया ये वाला पोर्शन, तो सर मैं जो जो मेरे को आता है वो मैं अच्छे से कर लेता हूँ, तो क्या मेरा सिलेक्शन हो जाएगा? हाँ या ना? तो बेटा जी आपकी इन्हीं समस्याओं को दूर करने के लिए आज मैं आपके लिए सेशन लेकर आया हूं, जिसमें यही मुझे बताना है कि आप यार क्या चीजें कर सकते हैं जिससे कि आप अपने मार्क्स और बढ़ा सकें। आपके मार्क्स आए रहे हैं लेकिन वही कंसिस्टेंसी मेंटेन हो रही है कि सर जितने आ रहे थे ना आज भी उतने आ रहे हैं, या उल्टे थोड़े बढ़ते हैं या घटते हैं, इससे ज़्यादा कुछ ज़्यादा कुछ चेंज देखने को नहीं मिल रहा है। तो बच्चों आपकी इस मेहनत को और सही तरीके से आगे बढ़ाने के लिए आपके इस जो वीडियो आप देख रहे हैं इसके डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पर आपको Chemistry में रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उन सब पर बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस दिए गए हैं। जाइए उन क्वेश्चंस को लगाइए और अपनी प्रैक्टिस को अच्छी तरीके से मजबूत कीजिए बेटा, क्योंकि यार जो ये सपना हमारे पूरा करना है ना उसका अब बहुत ही अहम पड़ाव आने वाला है आपके नीट का एग्जाम। तो उस एग्जाम में कोई कसर ना रह जाए उसके लिए डाउटनट पूरी टीम आपके साथ लगी हुई है कि यार बच्चों को जो बढ़िया से बढ़िया हम चीज़ें दे सकें वो हम देने के लिए उनके लिए तत्पर हैं। बस बच्चे पढ़ने वाले हों, अच्छे से मेहनत करने वाले हों और लास्ट टाइम पर इधर उधर भटकने वाले ना हों, तो वो अच्छे से अपने एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। तो जाइए डिस्क्रिप्शन में लिंक पर दिए गए हर एक चैप्टर आप अच्छे से पढ़िए, बढ़िया से क्लियर कीजिए और इस बात का जरूर ध्यान रखें, आप या एक सिंगल आप एक सिंगल सब्जेक्ट से नीट का एग्जाम क्रैक नहीं कर सकते हैं। केवल बायोलॉजी बायोलॉजी पढ़ लूं सर, मैं केवल फिजिक्स पढ़ लूं, केवल Chemistry पढ़ लूं, तो क्या मैं नीट का एग्जाम क्रैक कर लूंगा? नहीं। यहां तक कि दो सब्जेक्ट भी अगर आप साथ में लेकर चलेंगे तो भी आप नीट का एग्जाम क्रैक नहीं कर सकते हैं। आपको तीनों सब्जेक्ट का आपको अच्छे से स्कोर मेंटेन करके रखना पड़ेगा। बायोलॉजी आपका मेन सब्जेक्ट है, लेकिन Chemistry और फिजिक्स को भी आपको सही तरीके से प्रिपेयर करना होगा बच्चों। तो उसके लिए आपकी प्रिपरेशन को थोड़ा और अच्छे से हम करवा सकें तो उसके लिए हमने कुछ क्वेश्चंस दिए बहुत ही अच्छे अच्छे चैप्टर्स के, वो आप लगाएं और अपनी प्रिपरेशन को और मजबूत करें। आप सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद। थैंक यू बच्चों।